Hello everyone, welcome to English Academy. English Academy की इस वीडियो में आज हम फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शंस को बिल्कुल बेसिक से स्टडी करेंगे। इससे पहले मैंने आपकी डिमांड पर एक वीडियो बनाई है फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन की, ये उसकी दूसरी वीडियो है। ये वीडियो मैं ज़्यादा लंबी नहीं बनाऊंगा क्योंकि इससे पीछे वाली वीडियो को डिटेल में समझाने में वीडियो लंबी बन गई, तो मैं छोटे छोटे पार्ट में वीडियो बनाऊंगा। मेरा नाम प्रदीप कुमार है और मैं as a English T G T teacher के रूप में पिछले दस सालों से मैं काम कर रहा हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा कंटेंट पसंद आएगा। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और शेयर करना, लाइक करना। तो ज़्यादा बातें न करते हुए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो फोनेटिक जो ट्रांसक्रिप्शन का बेसिक से हम शुरू करते हैं। हम देखते हैं कि इंग्लिश के अंदर है ना अल्फ़ाबेट कितने हैं। अब बहुत से ये बोलते हैं कि अल्फ़ाबेट छब्बीस होते हैं। अल्फ़ाबेट तो एक ही होता है, ठीक है। उस अल्फ़ाबेट के अंदर जो लेटर है वो छब्बीस है। अल्फ़ाबेट तो एक ही है। जैसे मान लिया कोई माला है, ठीक है, मैं आपको एक फूल दूं, ठीक है, क्या आप उस एक फूल से माला बना सकते हो? नहीं। वैसे ही इसी तरह है कि छब्बीस जो लेटर मिलकर एक अल्फ़ाबेट बनाते हैं। अल्फ़ाबेट एक है, इसके अंदर लेटर्स कितने हैं? छब्बीस, ठीक है। अब इन लेटर्स में पांच हमारे वावल्स हैं और इक्कीस हमारे क्या हैं? कॉन्सोनेंट्स हैं। ये सभी को पता है, ठीक। लेकिन ये जो जो छब्बीस जो लेटर हैं ये पैंतालीस टाइप्स की साउंड प्रोड्यूस करते हैं। चौवालीस तरह की साउंड ये प्रोड्यूस करते हैं। जब हम आर्टिकल करेंगे ना, सबसे मेन ये अगर आपको आ जाएंगे तो आर्टिकल भी आपके लिए आसान हो जाएंगे। तो जो चौवालीस तरह की जो साउंड है इनमें से जो वावल्स हैं वो बीस तरह की साउंड प्रोड्यूस करते हैं। कितने टाइप की? बीस टाइप की हैं, पांच, और साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं बीस तरह की वावल साउंड। और जो चौबीस हैं कॉन्सोनेंट, जो हमारे इक्कीस बच गए, इक्कीस कॉन्सोनेंट चौबीस टाइप्स की साउंड को प्रोड्यूस करते हैं। तो बीस और जो है चौबीस कितने हो गए? चौवालीस तरह की साउंड होगी टोटल। अब ये देखना ध्यान से कि जो वावल साउंड है बीस, ये भी दो तरह की है, ठीक है। बीस में से बारह जो साउंड हैं, बारह तरह की जो साउंड हैं उन्हें मोनोप्थोंग कहा जाता है। अब आपसे ये भी पूछ लेंगे बीएड जैसे टीजीटी पीआरटी के अंदर मोनोथोंग के अंदर कितनी साउंड होती हैं। बारह तरह की जो साउंड हैं उनको मोनोप्थोंग कहा जाता है। मोनो का मतलब होता है सिंगल, ठीक है, यानी मोनोप्थोंग को सिंगल साउंड भी कहा जाता है, प्योर साउंड भी कहा जाता है। प्योर मतलब जिसको यानी एक वावल को दूसरे वावल की जरूरत नहीं पड़ती इसके अंदर, तो ये है ना प्योर साउंड भी कहलाती है, या सिंगल साउंड भी हम इसको कह सकते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल है सी यू टी कट, ठीक है, सी साउंड दे रहा कै की You sound दे रहा है ए की और टी दे रहा है टे की, कट। तो सी का सिंबल होता है के, ठीक है। फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन जब आप करोगे, सी जो क की साउंड दे रहा है इसका सिंबल होता है के। यू जो साउंड दे रहा है, यू क्या है, वावल, ठीक है। ये साउंड किसकी दे रहा है यहाँ पर, ए की, तो ए का सिंबल होता है ये कट ऐसे। ये जो ए की जो साउंड है ये फटाक से बोली जाती है, ठीक है, कट साउंड भी कहते हैं इसे। क ए टे, और टे का सिंबल होता है टी। तो ये हो गया इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन कट। इसको बोलते हैं मोनोप्थोंग। बारह तरह की साउंड। अब हम अगली वीडियो में क्या करेंगे, जो बारह मोनोप्थोंग साउंड हैं उनको उनके सिंबल भी लिखेंगे, विद एग्जाम्पल उनको स्टडी करेंगे। तो दूसरी जो है आठ टाइप के जो वावल साउंड है इनको डायप्थोंग कहा जाता है। डाया, डायप्थोंग, डाया का मतलब होता है दो। इसको ग्लाइड साउंड भी कहा, आपसे पूछ लेंगे ये कि ग्लाइड साउंड किसको कहा जाता है। डायप्थोंग को ग्लाइड या फिर डबल साउंड भी कहा जाता है। डबल साउंड का मतलब क्या है, एक वावल साउंड दूसरे वावल साउंड के ऊपर सरक जाती है, एक वावल साउंड दूसरे वावल साउंड के ऊपर ग्लाइड कर जाती है। ग्लाइड का मतलब ही होता है सरकना यानी कि खिसकना। इसको डबल साउंड भी कहते हैं। एग्जाम्पल है इसका, जैसे हम बोलते हैं इसको नाउ, क्या बोलते हैं हम इसको, नाउ। ये जो बिल्कुल गलत उच्चारण है, तो ये इसको देखो, नाउ नहीं होता, ये नौ होता है। क्या होता है, नौ, न ए उ। अब ये जो ए है ये भी वावल है और उ है ये भी वावल है, यानी ये भी स्वर है और ये भी स्वर है, यानी एक वावल साउंड दूसरे वावल साउंड पर ग्लाइड कर रही है, सरक रही है, खिसक रही है, ठीक है। इसीलिए इसको डायप्थोंग कहा जाता है। और ये आठ तरह की साउंड होती हैं। तो नाउ में न, न की जो साउंड है, न का सिंबल होता है ये ऐसे करके इसको ऐसे करते हैं न। अब ये जो ओ है ये ओ साउंड दे रहा है ए की, किसकी, ए की। और ए का सिंबल कल की वीडियो में बता था, उल्टा ई कर दो, ठीक है, नौ। और ऊ का साउंड, ऊ का जो सिंबल होता है ये ऐसे करके इसको ऐसे कर दो, नौ, ठीक है। ये मैं पेंसिल से कर देता हूँ, ऐसे करके इसको ऐसे कर दो, ऊ, ये हो जाएगी ओ की साउंड, ठीक है। तो एक वावल साउंड दूसरे वावल साउंड पर ग्लाइड कर रही है, इसलिए इसे डायप्थोंग कहा जाता है। यह मैंने हिंदी में आपके आसानी के लिए लिख भी दिया है। जब एक पर्टिकुलर वावल साउंड, जब कोई विशेष स्वर जो है, जो ध्वनि है, साउंड है, दूसरे वावल साउंड पर ग्लाइड, ग्लाइड का मतलब सरकना, जब एक पर्टिकुलर वावल साउंड दूसरे वावल साउंड पर ग्लाइड यानी कि सरकती है, फिसलती है, उसे डायप्थोंग कहा जाता है। इसे मिक्स्ड वावल साउंड भी कहा जाता है, इसे मिक्स्ड वावल साउंड भी कहा जाता है। तो इस छोटी सी वीडियो में हमने ये क्या सीखा कि अल्फ़ाबेट एक है, छब्बीस लेटर हैं, छब्बीस लेटर चौवालीस तरह की साउंड प्रोड्यूस करते हैं। उन चौवालीस में से जो वावल हैं वो बीस तरह की साउंड प्रोड्यूस करते हैं और उन बीस में से भी जो है बारह साउंड ऐसी हैं जिन्हें प्योर वावल साउंड कहा जाता है, जिन्हें मोनोप्थोंग कहा जाता है, जिन्हें प्योर या सिंगल साउंड भी कहते हैं। और आठ जो साउंड है उनको डायप्थोंग कहा जाता है, यानी और डायप्थोंग को ग्लाइड या डबल साउंड भी कहा जाता है। और जो कॉन्सोनेंट हैं इक्कीस, वो चौबीस तरह की साउंड प्रोड्यूस करते हैं। अगली वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, जो वावल साउंड है बारह मोनोप्थोंग, उनको उनके सिंबल, ठीक है, और उनके विद एग्जाम्पल उनको स्टडी करेंगे। उसके बाद जो आठ डायप्थोंग है उनको स्टडी करेंगे विद सिंबल के साथ। और तीसरी वीडियो के अंदर फिर हम जो कॉन्सोनेंट हैं उनको दो बार में क्या करेंगे, उनको स्टडी करेंगे। उम्मीद करता हूँ कंटेंट आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.